Hello and welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. India is searching for more partners for Coastal Radar Network which was introduced by the Prime Minister Modi in the year 2019. तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Coastal Radar Network क्या होता है, ये कैसे वर्क करता है और इसके लाइमलाइट में हम थोड़ी डिस्कस करेंगे मैरी maritime security challenges India के लिए क्या है और किस तरीके से इंडिया ने अपने मैरीटाइम सिक्योरिटी की जो कॉन्सेप्ट है उसको नया तरीके से इंट्रोड्यूस किया है, स्पेशली अगर हम बात करें छब्बीस ग्यारह के अटैक के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल पे आके हमसे जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। सो देखिए, अभी इंडिया अभी नए और पार्टनर्स को इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहा है और इसमें ऑल्स और डिफरेंट कंट्रीज़ को इसमें कोलैबोरेट करने की कोशिश कर रहा है। स्पेशली अगर मैं बात करूँ Coastal Radar chain जो नेटवर्क सिस्टम जो इंडिया ने 2019 में इंट्रोड्यूस किया था, और ये जो असिस्टेंस है जो उसकी मेन जो इसका मेजर फंक्शन है कि capacity building किया जाए Indian Ocean में और littoral states है उनको स्ट्रेंथन किया जाए, specially in the wake of छब्बीस ग्यारह की जो अटैक हुआ था, स्पेशली वहाँ पे टेररिस्ट ने मैरीटाइम मैरीटाइम को you know सी को यूज़ किया था for carrying out attack in different parts of the Mumbai. So इसके चलते अभी इंडिया ने, अगर स्पेशली बात करूं मैं छब्बीस ग्यारह के अटैक के बाद इंडिया ने डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स इसमें इंट्रोड्यूस किए, स्पेशली अगर मैरीटाइम सिक्योरिटी के थ्रेट्स के देखते हुए। और इसी में इसी सिलसिले के अंडर 2019 में ये मैरीटाइम सिक्योरिटी जो रडार नेटवर्क सिस्टम जो है ये इंट्रोड्यूस किया गया था। तो अभी हम डिस्कस करेंगे इस सेशन में ये क्या है, लेकिन इसके लिए अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है कि Maldives और Myanmar और Bangladesh इन सारे जैसे जो littoral states हैं उनके साथ डिफरेंट कोऑपरेशंस और you know agreement sign हुए हैं और इसी के बेसिस पे ये जो रडार सिस्टम है वहाँ पे भी इंस्टॉल किए जाएंगे। और अगर हम बात करें कि जो ये कंट्रीज जो है इन सब के साथ अगर कोई इस तरीके की अगर पॉलिसीज़ या फिर मैं बोलूँ ये जो नई स्कीम है Coastal Radar Network सिस्टम ये अगर साइन हो जाती है तो इससे बेहतरीन होगा कि ये coastal security जो इंडिया की है उसको जो भी थ्रेट्स है उसको कई हद तक ये रिड्यूस कर सकता है इंडिया, स्पेशली Indian Ocean में। सो, अगर हम बात करें कोस्टल सर्वेलांस रडार जो है ये कैसे वर्क करता है, तो देखिए जो कोस्टल सर्वेलांस सर्वेलांस रडार जो है ये एक प्राइमरी सेंसर है जो कि इंटीग्रेटेड कोस्टल सर्वेलांस सिस्टम इसके थ्रू पे ये कॉन्सेप्ट वर्क करता है। और ये जो अगर मैं बात करूँ इसकी कैपेसिटी के बारे में तो इवन स्मॉलर देन 20 मीटर्स तक जो स्मॉल बोट होता है उनको ये डिटेक्ट डिटेक्ट कर सकता है। और अगर स्पेशली हम बात करें तो देखिए ये जो फिशिंग बोट्स होती हैं, फिशिंग वेसल्स, उनकी जो अगर वॉल्यूम है, लेंथ होती है वो इतनी बड़ी नहीं होती है। और इससे क्या होता है, कई बार अगर हम देखें जब छब्बीस ग्यारह अटैक हुआ तो ये फिशिंग बोट को ही यूज़ किया गया था जो कि टेररिस्ट पाकिस्तान कराची से वहाँ पे इसको यूज़ किए थे और मुंबई में लैंड किए थे। सो ये जो रडार है ये ट्वेंटी फोर सेवन और ऑल वेदर में ये ऑपरेट हो सकता है, इसमें कोई ऐसा स्पेसिफिक वेदर कंडीशन नहीं है कि इसी में ये वर्क करेगा। सो अगर ख़राब मौसम है उस तब भी ये coastal surveillance radar system जो है वो प्रॉपरली वर्क कर सकता है।
सो, अगर देखें कोस्टल सर्विलांस रडार इसके यूजेस क्या हैं या फिर मेन इंपैक्ट्स क्या हो सकते हैं, तो देखिए सबसे पहले इसका प्राइमरी एम है कि ये जो coastal surveillance radar system है ये डिटेक्ट और ट्रैक करता है स्मॉल फिशिंग वेसल्स को। अगर वो सस्पिशियस एक्टिविटीज़ है तो उनको रोका जाता है और फिर इसके बाद जो भी वहाँ की मैरीटाइम सिक्योरिटी पुलिस है या फिर नेवी है उनको इंटरसेप्ट करके उनको पकड़ने की कोशिश करती है। ये जो रडार है ये डायरेक्टली यूज करता है वीटीएस, जिसके हम वेसल ट्रैफिक मैनेजमेंट सर्विस है उसे हम बोलते हैं। और ये एप्लीकेशन है हार्बर सर्विलांस यूज करता है और नेविगेशन पर्पसेस जो भी you know ships के यूज किए जाते हैं उन शिप्स के ऊपर, स्पेशली अगर इंडियन शिप्स के ऊपर ये लगाया जाता है जो ये वेसल ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम इसे हम बोलते हैं। सो, ये क्या करता है कि जो अगर मान लो अगर इंडिया की जो शिप्स हैं, जो भी you know coastal areas में जो भी मछुआरे हैं जो वहाँ पे मछली पकड़ने के लिए जाते हैं, तो उनके ऊपर ये वेसल ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो लगा दिया जाएगा, जिससे पता चल सके कि कौन एनिमी है या फिर आ, कौन जो हमारा आ, हमारे देश का जो भी शिप्स है। तो इस तरीके से ये डिटेक्शन होता है। अगर ये जो सिस्टम बात करूं मैं, ये रोल अगर इसका स्पेसिफिकली रोल यूज किया जाता है, किया जा सकता है surface target surveillance radar system में। और इसे यूज you know अभी आने वाले समय में हम देखेंगे कि airport surface target surveillance system जो है उनमें उनमें तरीके से भी ये डॉपलर इफेक्ट के प्रोसेसिंग के थ्रू इसे यूज किया जा सकता है। सो, अगर आप देखें इमेज के थ्रू कैसे ये वर्क करता है, मान लीजिए ये शिप है और ये सस्पिशियस एक्टिविटीज मान लो इसमें हो रही है, या फिर अगर मैं बात करूँ ये इंडिया का शिप नहीं है, तो इस पर क्या करता है कि ये जो भी अगर मान लो अगर ये कोस्टल एरियाज मान लो ये मॉरिशस है, तो मॉरिशस में अगर इंडिया ये सिस्टम you know वहाँ पे लगा देता है तो उस तरीके से ये जो सिस्टम है ग्राउंड वर्क से ये डिटेक्ट करेगा, या फिर जो भी शिप्स आजू बाजू उधर हैं तो वहाँ पे ये डिटेक्ट करेगा कि ये सिस्टम है या फिर ये जो शिप है वो हमारे तरफ आ रही है। इसके बेसिस पे फिर और दूसरी तरीके जो होते हैं वो जीपीएस सिस्टम हमारे सैटेलाइट्स हैं तो वो Indian Ocean में वो हमेशा मॉनिटर किए जा सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये जो जीपीएस सिस्टम है वो इतनी इम्पैक्टफुल नहीं रहती है, तो इस तरीके से ये जो एक्टिविटी है, जैसा मैंने आपको बताया कि वो जैसा मैंने आपको यहाँ पे अभी बताया आपको कि ये जो वी टी एस सिस्टम है, जिसे हम बोलते हैं कि वेसल ट्रैफिक मैनेजमेंट सर्विस, इसको यूज़ करके इन सब शिप्स को यहाँ पे इंटरसेप्ट किया जाएगा अगर मान लो वो फ्रेंडली शिप नहीं है तो ये ऐसे वर्क करता है। अभी हम देख लेते हैं कि coastal security के लिए इंडिया के क्या चैलेंजेज हैं अगर छब्बीस ग्यारह में जो अटैक हुआ था उसके बाद से। देखिए सबसे पहले तो अभी अभी इस कॉन्सेप्ट के थ्रू गवर्नमेंट जो है हमारी जो कोस्टल एरिया है वो अराउंड 7500 किलोमीटर है, जो कि one of the you know largest coastal areas in the world है। तो इस कंडीशन में इंडिया अभी क्या कर रहा है कि ये जो coastal security radar system instalment की जो प्लान है उसमें फेज वन में जो है 46 रडार स्टेशंस जो है डिफरेंट कोस्टल एरियाज में हमारे अगर इंडिया में स्पेशली ये इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। और फेज टू में जो इंडिया प्लान कर रहा है कि 36 ऐसे Coastal Radar stations जो हैं वो 10 metre Andaman and Nicobar islands और स्पेशली अगर फेज थ्री में हम बात करें तो डिफरेंट कंट्रीज में ये इंस्टॉल्ड होंगे। ये इंडिया का पूरा कॉन्सेप्ट है। सो, इसमें अगर देख लेते हैं कि क्या ऐसे छब्बीस ग्यारह के बाद गवर्नमेंट ने क्या ऐसे स्टेप्स लिए हैं जो कि मैरीटाइम सिक्योरिटी की अगर थ्रेट्स हैं उनको कम किया जा सके, गवर्नमेंट ने किस तरीके के प्लान्स इंट्रोड्यूस किए हैं। देखिए, सबसे पहले गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया कि जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है coastal security की या मैरीटाइम सिक्योरिटी की, वो डिफरेंट कंट्रीज या डिफरेंट यू नो अगर बोलूँ मैं डिफरेंट पार्टीज को पर्टिकुलरली एलोकेटेड हो। इसका मीनिंग ये है कि डेजिग्नेशन जो है कोस्टल कमांड की, सपोज मैरीटाइम सिक्योरिटी की चैलेंजेस हैं उसमें ये बात हो गई कि अगर पेट्रोलिंग की बात हो तो उसमें देखिए मैरीटाइम जो भी कोस्टल गार्ड्स हैं वो वर्क करेंगे। नेवी का काम होता है कि आउटर एरियाज में वर्क करना कि किस तरीके से अगर कोई वेसल्स आ रही है या फिर उन पर निगरानी रखना। तो ये डिफरेंट कमांड्स जो एलोकेशंस ऑफ वर्क है वो इसमें इंट्रोड्यूस किया गया स्पेशली छब्बीस ग्यारह के अटैक के बाद। इसके बाद मैरीटाइम पुलिस स्टेशंस लगाए गए इन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। इसके बाद जो भी एडिशनल एसेट्स हैं और मैन पावर उनको कोस्ट गार्ड में इंट्रोड्यूस करके और man of the state of the art technology को इंट्रोड्यूस करके इन दोनों को कोलेबोरेशन के साथ जो भी इन अगर पेट्रोलिंग है या फिर इन सब पे इंप्रूव करने की कोशिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने की है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फिर अगर बात करूँ सागर प्रहारी बल जो नेवी का है, ये इसको इंट्रोड्यूस किया ताकि ये नेवी में नेवी के साथ ये कोलैबोरेट करके स्पेशल ब्रांच है जहाँ पे अगर बात करूँ इससे थोड़ा सा वर्क अगर कोस्टल गार्ड से इसका डिफरेंट होता है। फिर इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम AIS जो फिशिंग वेसल्स पर लगाए जा सकेंगे उसको यूज किया ताकि उनको डिफरेंशिएट किया जा सके कि कौन से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के शिप है या कौन से शिप ऑफ इंडिया में इंडिया की है। तो इस तरीके के डिफरेंशिएशंस के लिए गवर्नमेंट ने ये सब टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस किया। और इससे अभी कहीं ना कहीं अगर हम देखें लास्ट छब्बीस ग्यारह के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस इन सब चीज़ों पर मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए अच्छा वर्क किया है, ऐसा हम बोल सकते हैं। सो, अब देखते हैं कि इंडिया के लिए चैलेंजेस क्या हैं अभी भी मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए। तो देखिए, सबसे पहले तो अभी सब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये करने की कोशिश कर रही है कि इंटर स्टेट मैरीटाइम कंफ्लिक्ट जो है उसको कम किया सके। सपोज कोई अगर स्टेट स्टेट में पहले तो लड़ाई ना हो, क्योंकि अगर मान लो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु झगड़ा कर सकते हैं कि हमारे इस कोस्टल एरियाज में आप आके वहाँ के मछुआरे फिशिंग करते हैं, तो इस तरीके से, या फिर जो रिसोर्सेज हैं वो रिसोर्सेज के कल अगर बात करूँ वो रिसोर्सेज के लिए कंपटीशन ना हो डिफरेंट कंट्रीज में, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए ये एक ऐसा चैलेंज है जिसके चलते कि जो अगर Indian Ocean में ये थ्रेट की परसेप्शंस जो है वो ज़्यादा हैं। इसके बाद देखिए एक कॉमन पर्सपेक्टिव अगर अगर देखें लास्ट बीस सालों में कि जो अगर मैरीटाइम सिक्योरिटी चैलेंजेस के थ्रेट्स अभी भी वो अभी हैं, जैसे कि पायरेसी हो गया, मैरीटाइम टेररिज्म हो गया, और प्रिवेंट अब इंडिया को इन इन सब चीज़ों पे वर्क करने की ज़रूरत है जहाँ पे कि पायरेसी तो बहुत हद तक रुक गई है, लेकिन जो अभी भी टेररिज्म की थ्रेट्स हैं या फिर जो भी इस, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं जो कि टेररिस्ट हैं वो यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट टेक्नोलॉजीज। तो इंडिया को अपने टेक्नोलॉजिकल मैन पावर को भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है with the changing of time. So मैं आशा करता हूँ कि इस सेशन में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। So that's it for today. Thank you as always for joining.